राम राम दोस्तों, लीजिए मैं फिर से हाजिर हूँ एक और रेसिपी के साथ। आज मैं लेकर आई हूँ मटर के कोफ्ते। मटर आजकल बहुत ज़्यादा आ रही है, सर्दियों का मौसम है, मटर खूब है तो मटर की अलग अलग वैरायटी बनाना तो बनता है। ये देखिए ग्रीन ग्रीन कलर के कोफ्ते कितने सुंदर लग रहे हैं। देखने में ही सुंदर नहीं है, खाने में भी बहुत सुंदर है। और इसे बनाने के लिए मैंने जो क्रीमी सी ग्रेवी बनाई है, ये आप और सब्जियों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मीन्स इसमें आप पनीर डाल देंगे तो आपका पनीर टेस्टी सा बन जाएगा। कोई और कोफ्ते भी आप इसमें डाल सकते हैं, मशरूम भी डाल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाए हैं हमने। ये मैंने ले लिया है एक कटोरी मटर, बड़े साइज़ की कटोरी है। और मटर वो वाले हैं जो पके पके होते हैं, जिसे हम वैसे खाना नहीं पसंद करते। और इसमें मैंने डाल दिया है एक अदरक का टुकड़ा बारीक काट कर और एक हरी मिर्च बारीक काट कर। इसे हम पीस लेंगे, थोड़ा दरदरा लेकिन स्मूथ पीसेंगे। दो तीन चम्मच पानी मिलाने की ज़रूरत पड़े तो मिला लेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं मिलाएंगे। बढ़िया सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब हमने कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालकर जीरा रख दिया है तड़काने के लिए। जब हमारा ये जीरा क्रैकल हो जाएगा, हम इसमें वो अपना ग्राइंड किया हुआ मटर का पेस्ट मिला देंगे। इसे हमने थोड़ा सा भूनना है, क्योंकि हमने कच्चे मटर का इस्तेमाल किया है तो इसे हम थोड़ा भून कर इस्तेमाल करेंगे और इसका कच्चापन भी निकल जाएगा और मॉइस्चर भी बैलेंस हो जाएगा। इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटा सा पनीर का टुकड़ा क्रम्बल करके। ये ऑप्शनल है, पर आप इसे आप डालेंगे तो ये बहुत सॉफ्ट कोफ्ते बनेंगे। और ये दो तीन चम्मच मैंने बेसन के मिला लिए हैं। इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और थोड़ी सी लाल मिर्च। आप गरम मसाला मिलाना चाहें तो वो भी मिला सकते हैं, मैंने नहीं मिलाया है। पनीर डालने से मेरे कोफ्ते बहुत सॉफ्ट बने हैं। आगे मैं बनाती थी खाली मटर के कोफ्ते, वो इतने सॉफ्ट नहीं बनते थे जितने आज बने हैं। दो से तीन मिनट तक हम इसे भूनेंगे और नॉन स्टिक पैन का ही यूज़ करें, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा चिपकेगा। और हमें इसे ऐसा करना है कि इकट्ठा हो जाए और हल्का हल्का सा मॉइस्ट भी रहे, एकदम ज़्यादा ड्राइनेस ना आ जाए इसमें। ये देखिए, ये हमारा बढ़िया सा तैयार हो चुका है, भुन चुका है, साइड्स छोड़ दी हैं इसने, इकट्ठा हो गया है। अब हम इसको इंडक्शन से उतार कर रख लेंगे और इसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे कोफ्ते बनाने के लिए। और हम करेंगे अपनी ग्रेवी की तैयारी। मैंने इंडक्शन पर पैन चढ़ा दिया है, जिसमें मैंने डाला है एक कप पानी। इस पानी में हम डालेंगे एक बड़ा प्याज रफली चॉप करके, लंबा लंबा कट करके इसमें डाल देंगे। इंडक्शन ऑन है।
इसमें हम मिलाएँगे एक छोटा सा अदरक का टुकड़ा। अदरक के टुकड़े को भी मैंने बारीक बारीक काट लिया है। ये थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ ली हैं, एक हरी मिर्च ली है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़े से काजू के टुकड़े लिए हैं, दो लौंग और एक छोटी हरी इलायची। और इसमें मैं मिला रही हूँ तीन मीडियम साइज़ के टमाटर काट कर। देखिए, ये सब मैंने मिला लिया है। अब मैं इसको पाँच सात मिनट के लिए बॉईल होने दूँगी, पकने दूँगी, ताकि ये सब सॉफ्ट हो जाए और मुझे ग्राइंड करने में आसानी रहे। अब चाहे आप इसे ढक के पकाएँ या बिना ढके, जब तक वो पकता है हम अपने कोफ्ते बना लेते हैं। देखिए, ठंडा हो चुका है। हम इसे एक बार फिर से हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारे कोफ्ते बढ़िया से बने, टूटे ना। ये बढ़िया बढ़िया गोल गोल दोनों हाथों में लेकर मटेरियल को हम कोफ्ते बना लेंगे। सुंदर सुंदर गोल मटोल सी बॉल्स ग्रीन कलर की कितनी प्यारी लग रही हैं। इसे हम कोशिश करेंगे कि स्मूथ बॉल्स बने, क्रैक्स ना हो। थोड़ा बहुत रह जाए तो कोई बात नहीं, पर कोशिश यही कीजिए कि इसके सारे क्रैक्स निकल जाएं ताकि इसके फटने के चांसेस कम रहें। इस क्वांटिटी में मेरी 14 बॉल्स तैयार हुई हैं, मतलब 14 कोफ्ते। और ये देख लेते हैं, जब तक कोफ्ते हमारे तैयार हुए हैं, इधर हमारा ये भी पक चुका है। इसको हम बंद कर देंगे, उतार लेंगे, ठंडा होने देंगे। अब ये हमने कढ़ाई में घी गरम कर लिया है। घी गरम करके टेम्परेचर थोड़ा कम कर लें, क्योंकि हमें ना तो बहुत तेज़ पर इसको फ्राई करना है और ना ही हल्की पर। अगर बहुत तेज़ होगा तो इसका कलर चेंज हो जाएगा, एकदम से डार्क हो जाएगा, जो हम नहीं चाहते कि इसकी ग्रीनरी ख़त्म हो, जो इसका सुंदर सा ग्रीन कलर है वो दिखना बंद हो जाए तो मज़ा नहीं आएगा। फिर इन कोफ्तों में और बाकी कोफ्तों में कोई फ़र्क नहीं रहेगा। इनको हिलाते हुए टेम्परेचर बैलेंस रखें। मेरा टेम्परेचर थोड़ा सा गड़बड़ था तो कोफ्ते मेरे फटने शुरू हो गए थे। पर कोशिश यही कीजिए टेम्परेचर बिल्कुल लेवल होना चाहिए, ना बहुत गर्म ना ठंडा, मीडियम। और मीडियम पर ही फ्राई करें इसको। थोड़े थोड़े डालकर फ्राई कर लें। दो बैचेस में मैंने इनको फ्राई किया है। ये मेरे सारे देखिए फ्राई हो चुके हैं। पेपर नैपकिन पर मैंने निकाल लिए हैं ताकि एक्स्ट्रा ऑयल एब्जॉर्ब हो जाए। अब मैंने कढ़ाई में से बाकी तेल निकाल लिया है। छानना पड़ा, साफ़ करना पड़ा, और थोड़ा सा मैंने इसमें फिर से ऑयल डाल दिया है। और ये जो हमने पेस्ट ग्राइंड किया था, वो हमने इसमें मिला लिया है। आप ऑयल, बटर, देसी घी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। कम ज़्यादा भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं, जैसा आप पसंद करते हैं। इसको हम मिला लेंगे और भूनने के लिए रख देंगे। इसे भूनने में सात से आठ मिनट लग जाएँगे। इसमें थोड़ा पानी था। जब हमने इसको ग्राइंड किया था तो आज ये कुछ ज़्यादा ही छींटे उड़ा रहा है। मैं इसको ढककर पकाने वाली हूँ। आप चाहे खुला पकाएँ या ढक लें, जैसे आपको ठीक लगे, देख लें। मैंने इसको ऐसे ही ढककर छः सात मिनट पकाया बीच बीच में एक दो बार हिला भी लिया। और ये देखिए सात आठ मिनट हो चुके हैं पकते हुए, कलर भी चेंज हो चुका है। खूब धुएँ उड़ रहे हैं, धुएँ के बादल बन रहे हैं। टेक्सचर और कलर दोनों बहुत अच्छे से आ रहे हैं। अब हम इसमें मिला लेंगे अपने मसाले। सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे हल्दी। अब मैं इसमें मिलाने वाली हूँ कश्मीरी मिर्च। ये ऑप्शनल है, आपको पसंद हो यूज़ करते हैं तो मिलाएँ, कोई ज़बरदस्ती नहीं है कि बाज़ार से ख़रीद कर लाकर ही डालनी है। लाल मिर्च यूज़ करना चाहते हैं तो वो कर लें, बस कश्मीरी मिर्च कलर बहुत अच्छा देती है ग्रेवी का। नमक डाल लेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसमें डालेंगे हम कसूरी मेथी। काफ़ी सारी कसूरी मेथी मिला लेंगे। खुशबू टेस्ट दोनों को बढ़ाती है ये। आज मैंने इसे हाथ से क्रश नहीं किया है, ऐसे ही डाल दिया है, मोटा मोटा ही। आप क्रश करके डालना चाहें तो क्रश कर लें। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एक दो मिनट और पका लेंगे। अब देखिए अब कलर कितना सुंदर हो गया है। अभी इतना अच्छा दिख नहीं पा रहा है क्योंकि किचन में लाइट इतनी बढ़िया नहीं आ रही है और धुआँ भी ज़्यादा उड़ रहा है आज। अब मैं इसमें मिला रही हूँ आधा कप दूध। दूध इसके टेक्सचर को और भी अच्छा कर देगा, बहुत बढ़िया फ्लेवर देगा। नमक आप इसके अकॉर्डिंग ही डालें कि हमने इसमें दूध भी डालना है और नमक हमारा कोफ्तों में भी है, तो आप नमक सोच समझ कर एडजस्ट करके ही डालें। इसको हम दूध डालकर एक दो मिनट पका लेंगे। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी बढ़िया सी हो जाए, जैसी ग्रेवी हमें चाहिए है। अब हम इसमें डाल लेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। इसको मिक्स करके हम अपना इंडक्शन गैस जिस पर भी हम बना रहे हैं बंद कर देंगे। और खूब सारा हरा धनिया भी मिला लीजिए। आज मेरा मूड नहीं है हरा धनिया डालने का, मैं नहीं डाल रही हूँ।
ग्रेवी में कोफ्ते डाल रही हूँ मैं सर्व करने के लिए। तो थोड़ा सा सजा लेते हैं। मेरे कोफ्ते बहुत सॉफ्ट बने हैं तो मैं ग्रेवी में डालकर नहीं पकाऊंगी, कहीं फट ना जाए। आप अपने कोफ्ते देखकर उस हिसाब से ही ग्रेवी में गरम करें। अगर बहुत सॉफ्ट हैं तो गरम गरम ग्रेवी उसके ऊपर डाल दें। मैंने ऊपर इसलिए नहीं डाली है क्योंकि मुझे कलर दिखाना है ना। और ये थोड़ी सी मलाई मैं डाल रही हूँ पिक के लिए। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, बिल्कुल आपको डालने की ज़रूरत नहीं है हैवी करने की। अच्छा बताइए आप किसके साथ खाना पसंद करेंगे, चपाती के साथ या लच्छा परांठा के साथ? जल्दी से लेकर आ जाइए, मैंने सब्जी बनाई है बस आपके लिए। Thanks for watching my dear friends, thank you so much.